हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे चैनल Study With Ram में। तो हम आज आप लोगों के लिए लेके आए हैं पार्ट टू, जो बहुविकल्पी करवा रहे थे बायोलॉजी का, उसका भाग दो है। तो चलिए देखते हैं इसमें पहला क्वेश्चन है क्या। तो जैविक अणुओं के बहुलीकरण में पहला क्वेश्चन है आपका, जैविक अणुओं के बहुलीकरण में आगे आपको पूर्ण करना है। तो इसका जैविक अणुओं के बहुलीकरण में एक ही श्रेणी के विभिन्न प्रकार के अणु एक दूसरे के पीछे जुड़कर रेखीय बृहत्ताणु बनाते हैं। तो इसका राइट आंसर यही है, दूसरा वाला। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। न्यूक्लियोटाइड्स अम्लीय क्यों होते हैं? जो न्यूक्लियोटाइड्स होते हैं वो अम्लीय क्यों होते हैं? न्यूक्लियोटाइड्स अम्लीय क्यों होते हैं? तो इसका आप आंसर दीजिए। तो फास्फेट समूह के ऋणात्मक आवेश के कारण। ठीक है, यहाँ पे सी है, फास्फेट समूह के ऋणात्मक आवेश के कारण। यही इसका राइट आंसर है कि न्यूक्लियोटाइड्स अम्लीय होते हैं। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, पौधों में लिंग गुणसूत्रों की खोज सर्वप्रथम हुई। पौधों में लिंग गुणसूत्रों की खोज सर्वप्रथम हुई तो किस पौधे में हुई थी? तो यहाँ पे है आवृत बीजियों में। ठीक है, आवृत बीजियों में हुई थी। आगे बढ़ते हैं, डीएनए के अनुवांशिक पदार्थ के होने के संबंध में सर्व सर्वोत्तम प्रमाण किससे प्राप्त हुआ? तो जो डीएनए ही अनुवांशिक पदार्थ है, इसके संबंध में सर्वोत्तम प्रमाण किसके द्वारा प्राप्त हुआ? तो यह ज्ञान कि डीएनए केंद्रक में पाया जाता है। ठीक है, ये चौथा इसका राइट आंसर है। आगे बढ़ते हैं, सभी कोशिकाओं में ऊर्जा विनिमय का कार्य करने वाला उच्च ऊर्जावाहक न्यूक्लियोटाइड है। ठीक है, तो क्वेश्चन सुनिएगा कि सभी कोशिकाओं में ऊर्जा विनिमय का कार्य करने वाला उच्च ऊर्जावाहक न्यूक्लियोटाइड है। तो यह है एटीपी। एटीपी का आप नाम लोग सुने होंगे। ठीक है, तो अगला क्वेश्चन है, पिरिमिडीन तथा प्यूरिन नाइट्रोजनी क्षारों में नाइट्रोजन परमाणुओं की संख्या क्रमशः होती है। तो यहाँ पे दो तथा चार। ठीक है, ग्वानिन एडेनिन, उसके बाद यहाँ पे दो तथा चार, ये इसका राइट आंसर है। आगे बढ़ते हैं, कौन सी शर्करा डीएनए अणुओं के संश्लेषण में भाग नहीं लेती है? कौन सी शर्करा डीएनए अणुओं के संश्लेषण में भाग नहीं लेती है? तो हो जाएगा इसका राइट आंसर डी। ठीक है, मतलब बी और सी दोनों, राइबोज और ग्लूकोज दोनों, ये दोनों इसका राइट आंसर है। आगे बढ़ते हैं, दो न्यूक्लियोसोम को जोड़ने वाला डीएनए कहलाता है। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, दो न्यूक्लियोसोम को जोड़ने वाला डीएनए क्या कहलाता है? आठवां क्वेश्चन, तो अंतराली डीएनए कहलाता है, अंतराली डीएनए।
आगे बढ़ते हैं। मेंडल ने शुद्ध सफ़ेद पुष्प वाले अप्रभावी मटर के पौधे का प्रभावी शुद्ध लाल पौधे संकरण करवाया, तो संकरण की प्रथम पीढ़ी में उत्पन्न होने वाले पौधे होंगे, तो बताइए क्या होंगे? ठीक है, तो सभी लाल होंगे। ठीक है, जो प्रभावी वाला है यहाँ पे सभी लाल पुष्प होंगे, प्रभावी वाले का गुण दिखेगा बस। आगे बढ़ते हैं। निम्न में से कौन सा एंजाइम डीएनए द्विगुणन करता है? डीएनए द्विगुणन कौन सा एंजाइम करता है? दसवां क्वेश्चन है, बताइए। तो डीएनए पॉलीमरेज, ठीक है, डीएनए पॉलीमरेज इसका राइट आंसर है। आगे बढ़ते हैं। आरएनए प्राइमरी की आवश्यकता होती है, जो आरएनए प्राइमर होता है उसकी आवश्यकता क्यों होती है? तो इसका पहला है डीएनए द्विगुणन में, ठीक है, आरएनए प्राइमर की आवश्यकता होती है डीएनए द्विगुणन में, इसका पहला राइट आंसर है। ठीक है, आगे अब बढ़ते हैं। अगला है, हरगोविंद खुराना होली में नारेनबर्ग को किस कार्य के लिए उन्नीस सौ अड़सठ ईस्वी में नोबेल पुरस्कार प्रदान किया गया? तो बारहवां है आपका क्वेश्चन कि हरविंद हरगोविंद खुराना होली एवं नीरनबर्ग को किस कार्य के लिए उन्नीस सौ अड़सठ में नोबेल पुरस्कार प्रदान किया गया? तो यहाँ पे अनुवांशिक कूट संबंधी कार्य हेतु, ठीक है, पहला इसका राइट आंसर है। आगे बढ़ते हैं। एक हीमोफीलिया मनुष्य में मनुष्य एक सामान्य होमोजाइगस स्त्री से विवाह करता है, उसके कितने प्रतिशत पुत्र हीमोफिलिक होंगे? ठीक है, तो यहाँ पे जीरो हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, क्योंकि पुरुष वाहक नहीं होते हैं हीमोफीलिया की, स्त्रियाँ वाहक होती हैं। आगे बढ़ते हैं। एक युगल का रक्त समूह ए तथा बी है तो उसकी संतानों का रक्त समूह होगा। ठीक है, कोई कपल है, कोई जोड़ा है, उसका रक्त समूह ए तथा बी है, उसकी संतानों में रक्त समूह क्या होगा? तो बताइए। तो उसकी संतानों में ये सभी होंगे, सी वाला, A B A B O, चारों होने की संभावना है। आगे बढ़ते हैं। निम्न में से कौन सा अनुपात रेशियो टेस्ट, टेस्ट क्रॉस को प्रदर्शित करता है? टेस्ट क्रॉस को इसमें से कौन सा अनुपात प्रदर्शित करता है? तो ये है टेस्ट क्रॉस लास्ट वाला, एक अनुपात एक अनुपात एक। अगला क्वेश्चन है, आरएनए में पाई जाने वाली शर्करा है। तो आरएनए में पाई जाने वाली कौन सी शर्करा पाई जाती है आरएनए में? तो यहाँ पे आरएनए में राइबोज शर्करा पाई जाती है। आगे बढ़ते हैं। अनुवांशिक कूट की जेनेटिक कोड क्या है?
जेनेटिक कोड किसे कहते हैं? तो इसका राइट आंसर है ट्रिपलेट्स, ये यही है इसका राइट आंसर। आगे बढ़ते हैं। ट्रांसक्रिप्शन में बनता है, ट्रांसक्रिप्शन में क्या बनता है? तो आप सभी लोग पढ़े होंगे, ट्रांसक्रिप्शन में एम आर एन ए बनता है। आगे बढ़ते हैं कि ड्रासोफिला में गुणसूत्रों की संख्या होती है, उन्नीसवां है, ड्रासोफिला में गुणसूत्रों की संख्या होती है तो आठ होती है, इसका राइट आंसर आठ है। आगे बढ़ते हैं। मनुष्य में कितने सहलग्न समूह पाए जाते हैं? मनुष्य में कितने सहलग्न समूह पाए जाते हैं? तो तेईस पाए जाते हैं, ट्वेंटी थ्री। आगे बढ़ते हैं। अनुवांशिक नक्शा जेनेटिक मैप वह है जो, तो इक्कीस का आप बताइए, तो यहाँ पे गुणसूत्र पर जीनों का स्थान सुनिश्चित करता है, ठीक है, यही इसका राइट आंसर है। आगे बढ़ते हैं। मेंडल द्वारा अध्ययन किए गए सात लक्षणों को नियंत्रित करने वाले जीन कितने गुणसूत्रों पर स्थित हैं? तो बाईसवां का बताइए, तो यहाँ पे हो जाएगा चार, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। मेंडल द्वारा अध्ययन किए गए मटर में निम्न में से कौन सा लक्षण अप्रभावित था? ठीक है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा यहाँ पे डी, छः, सॉरी सॉरी मेंडल द्वारा अध्ययन किए गए मटर में निम्न में से कौन सा लक्षण अप्रभावित था? तो यहाँ पे बीज का रंग, डी वाला ये सही है, हम ऊपर वाला सोचे, बीज का रंग, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। अनुवांशिक कोड शब्द शब्दकोश में सभी आवश्यक बीस अमीनो अम्ल हेतु कितने कोड हैं? तो यहाँ पे ये तो बिल्कुल इजी क्वेश्चन है, चौंसठ, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। अब यहाँ पे एक किसान ने वालनट कलगी और सिंगल कलगी वाले मुर्गे के बीच क्रॉस कराया, तो एफ वन पीढ़ी में सभी वालनट कलगी वाली मुर्गियाँ प्राप्त की गई जिनका जीनोटाइप था। तो आपको जीनोटाइप बताना है, ठीक है, जीनोटाइप आपको बताना है, तो इसका राइट आंसर ये हो जाएगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, बी वाला। डीएनए के प्रतिकिरण के दौरान इसके दोनों सूत्र अलग हो जाते हैं। इनमें से प्रत्येक गुणसूत्र नए गुणसूत्रों के संश्लेषण के लिए सांचे का कार्य करता है। इस प्रकार प्रतिकरण कहलाता है। तो इस प्रकार का प्रतिकरण अर्धसंरक्षी कहलाता है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। गुणसूत्रों में अंतःखंडों का एक कार्य है। गुणसूत्रों में अंतःखंडों का एक कार्य है, वो कार्य कौन सा है? तो गुणसूत्रों के सिरों को अवरुद्ध करना, पहला इसका सही आंसर है। आगे बढ़ते हैं। डाउन सिंड्रोम इक्कीसवें गुणसूत्र की एक अतिरिक्त प्रतिलिपि के कारण होता है। किसी डाउन सिंड्रोम से प्रभावित महिला एवं पुरुष की संतानों में इस सिंड्रोम से प्रभावित बच्चों का प्रतिशत क्या होगा?
तो यहाँ पे पचास परसेंट होने की संभावना है पहला। आगे बढ़ते हैं, क्या होगा यदि पचास अमीनो अम्ल की एक पॉलीपेप्टाइड श्रृंखला के जीन के पच्चीसवें कोडान में उत्परिवर्तन द्वारा यू ए ए कोडान बन जाए? ठीक है, तो यहाँ पे इसका राइट आंसर हो जाएगा चौबीस अमीनो अम्लों की पॉलीपेप्टाइड बनेगी। ठीक है, क्योंकि हमेशा पॉलीपेप्टाइड जोड़े में बनती है, इसीलिए। आगे बढ़ते हैं, अनुलेखन के दौरान डीएनए का वह स्थान जहां आरएनए पॉलीमरेज जुड़ता है कहलाता है। कि ट्रांसक्रिप्शन के दौरान डीएनए का वह स्थान जहां आरएनए पॉलीमरेज जुड़ता है वो क्या कहलाता है? तो वो कहलाता है प्रोमोटर। ठीक है, प्रोमोटर साइट। आगे बढ़ते हैं, डीएनए व आरएनए में क्या समानता है बताइए? बहुत ही इजी क्वेश्चन है। डीएनए व आरएनए में क्या समानता है? तो न्यूक्लियोटाइड के बहुलक हैं दोनों। ठीक है, यही समानता है। आगे बढ़ते हैं, टीआरएनए की त्रिविम रचना में कैसी संरचना है? टीआरएनए होता है उसका थ्री डी संरचना कैसी होती है? तो यहाँ पे उसका राइट आंसर है यल आकार की। ठीक है, यल आकार की होती है उसकी थ्री डी संरचना। आगे बढ़ते हैं, प्रोकैरियोट्स में ट्रांसलेशन के प्रारंभ के समय जीटीपी अणु आवश्यक है। तो यहाँ पे इसका राइट आंसर है ये फार्मिल मैट टीआरएनए को three S M R N A से जोड़ने में। आगे बढ़ते हैं, अगला आपके पास क्वेश्चन है कि निम्न में से कौन सा कोडान प्रोटीन संश्लेषण में कोडान के अनुरूप अमीनो अम्ल प्रारंभन कोडान, इनिशिएशन कोडान अथवा विराम कोडान के साथ सही मिलान दर्शाता है? तो यहाँ पे आपका राइट आंसर है ये वाला यू ए सी टायरोसिन। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, ड्रासोफिला में लिंग निर्धारण होता है। जो ड्रासोफिला है इसमें लिंग निर्धारण कैसे होता है? तो यक्स गुणसूत्र की संख्या एवं ऑटोसोम के समूह के अनुपात द्वारा। आगे बढ़ते हैं, छत्तीसवां है कि क्रिसमस रोग का दूसरा नाम है। क्रिसमस रोग है इसका दूसरा नाम क्या है? तो हीमोफीलिया बी इसका राइट आंसर है। जब जीनों का एक समूह संलग्नता प्रदर्शित करता है तब, तो सैंतीसवां है, तो जब पूछा गया है जब जीनों का एक समूह संलग्नता दर्शाता है तब, ठीक है, तो गुणसूत्र नक्शा नहीं बनाते हैं, यही इसका राइट आंसर है। अब आगे बढ़ते हैं, अगला है बबूल अभिधारणा। ठीक है, अच्छा बुवल अभिधारणा के अनुसार किसको महत्वपूर्ण नहीं माना जाता है?
तो यहाँ पे एक कोडान के तीसरे सदस्य को, एक कोडान के तीसरे सदस्य को इनके अनुसार महत्वपूर्ण नहीं माना जाता। आगे बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा डीएनए से संबंधित नहीं है? यहाँ पे पूछा गया निम्न में से कौन सा डीएनए से संबंधित नहीं है? डीएनए से संबंधित क्या नहीं है? तो यहाँ पे हो जाएगा यूरिडिलिक अम्ल। ये यूरिडिलिक अम्ल डीएनए से संबंधित नहीं है, ये आरएनए से संबंधित है। आगे बढ़ते हैं। आरएनए में एडेनिन किसके साथ जोड़ता है? जो एडेनिन है आरएनए में एडेनिन किसके साथ जोड़ता है? तो यहाँ पे है यूरेसिल द्वारा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। सबसे छोटा आरएनए है, सबसे छोटा आरएनए है तो टी आरएनए होता है जो सबसे छोटा होता है। जीवाणु का डीएनए कहलाता है, जीवाणु का डीएनए क्या कहलाता है? तो जीवाणु का डीएनए जो है उसको कहते हैं जीनोफोर। ठीक है, जीनोफोर। अब नाइट्रोजन युक्त क्षार में नहीं होता है, नाइट्रोजन युक्त क्षार में क्या नहीं होता है? तो फास्फोरस नहीं होता है। आगे बढ़ते हैं। जो टी डीएनए उपस्थित होता है तो टी डीएनए किसमें उपस्थित होता है? टी डीएनए उपस्थित होता है तो इसमें टी प्लाज्मिड में। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। गुणसूत्रों की वंशागति का सिद्धांत सर्वप्रथम किसके द्वारा प्रतिपादित किया गया? तो पैंतालीसवां जो क्वेश्चन है यहाँ पे कहा गया है कि गुणसूत्रों की वंशागति का सिद्धांत सर्वप्रथम किसके द्वारा प्रतिपादित किया गया? तो इसका राइट आंसर है सटन एवं बोवेरी द्वारा, सटन एवं बोवेरी। आगे बढ़ते हैं। वह प्रक्रिया जिसके दौरान, जिसके द्वारा डीएनए आरएनए को उत्पन्न करता है कहलाता है। ठीक है, तो जब डीएनए से आरएनए बनता है तो वह प्रक्रिया क्या कहलाता है? तो उसको ट्रांसक्रिप्शन या अनुलेखन कहते हैं। आगे बढ़ते हैं। वह एंजाइम जो आणविक कैंची की भांति अनुवांशिक अभियांत्रिकी की अनुवांशिक अभियांत्रिकी में डीएनए को किसी विशिष्ट स्थान से काटने हेतु उपयोग किया जाता है, तो यहाँ पे रिस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लिएज, ये इसका राइट आंसर है। सैंतालीस का जो सी है, रेस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लिएज। आगे बढ़ते हैं। यहाँ पे है किसी पादप का लंबेपन का कारक टी प्रभावी है वह बौनेपन का कारक स्मॉल टी प्रभावी है, तो लाल पुष्प का, लाल पुष्प का प्रभावी आर है तथा सफ़ेद का अप्रभावी जो है स्मॉल आर है। यदि इसका capital R capital R capital T small T का संकरण यहाँ पे small T small T small R small R से कराया जाए तो लंबा एवं लाल पुष्प वाले पादपों का प्रतिशत क्या होगा?
तो संकरण करवाने पे पचास परसेंट की संभावना है, सी वाला इसका राइट आंसर है। आगे बढ़ते हैं। प्रायः म्यूटेशन से उत्पन्न होते हैं, तो उत्परिवर्तन या म्यूटेशन से क्या उत्पन्न होता है? तो यहाँ पे अप्रभावी जीन जो होते हैं उत्परिवर्तन से ही उत्पन्न होते हैं। आगे बढ़ते हैं। एम आर एन ए का कोडान, एम आर एन ए का कोडान जो कि प्रोटीन संश्लेषण को आरंभ करता है वह क्या है? तो ए यू जी है, ए यू जी, पचासवां का बी हो जाएगा ए यू जी. डी एन ए के एक कुंडल की लंबाई लगभग होती है, तो डीएनए के एक कुंडल हेलिकल की लंबाई कितनी होती है? लास्ट क्वेश्चन है ये। डीएनए के एक कुंडल की लंबाई होती है, तो यहाँ पे 3.4 नैनोमीटर, यही इसका राइट आंसर है, चौथा 3.4 नैनोमीटर। तो यहाँ पे अपना वीडियो समाप्त करते हैं, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।